आज वाराणसी की स्थानीय अदालत में सर्वे की, जो ज्ञानवापी का सर्वे हुआ था, उसकी रिपोर्ट पेश की जानी थी, वो नहीं हो पाएगी। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में सर्वे के खिलाफ जो मसाजिद कमेटी है उसकी याचिका पर सुनवाई की जानी है। और अगर हम सर्वे रिपोर्ट की बात करें तो जो अभी तक जानकारी आई है उसके हिसाब से आज रिपोर्ट नहीं पेश हो सकेगी। इसका कारण यह है कि अभी तक रिपोर्ट तैयार नहीं हो सकी है। और दूसरी तरफ एक बजे आज सुप्रीम कोर्ट में सर्वे के खिलाफ मसाजिद कमेटी की याचिका पर सुनवाई होगी और मसाजिद कमेटी की याचिका के खिलाफ एक याचिका दायर हो गई है जिसमें कहा गया है कि उस याचिका को खारिज करके हिंदू पक्ष को पक्षकार बनाते हुए याचिका चलाई जाए। आइए जानते हैं कि आज क्यों सर्वे की रिपोर्ट नहीं पेश हो सकी, सुप्रीम कोर्ट में जो दो याचिकाएं अब लगने की बात हो रही है वो क्या हुआ, और इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी कुछ याचिकाओं पर आज सुनवाई होनी थी उस पर क्या हुआ। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। तो सबसे पहले सर्वे रिपोर्ट की बात करते हैं तो इसके बारे में बताया जा रहा है कि आज रिपोर्ट पेश होना लगभग मुश्किल है। असिस्टेंट कमिश्नर अजय प्रताप सिंह ने बताया है कि रिपोर्ट 50% भी तैयार नहीं हुई है अभी तक, माने कि पूरा रिपोर्ट तैयार नहीं हो पाई है, इसलिए कोर्ट में आज उसको प्रस्तुत नहीं किया जा सकेगा। उन्होंने कोर्ट में एक आवेदन पत्र देकर के और समय मांगने की बात कही है और इस आवेदन पत्र में पूरी रिपोर्ट तैयार करने के लिए दो से तीन दिन का समय मांगने की बात कही है। आपको यहां पर याद दिलाएं, कल ही एक वकील ने जो उन्नीस सौ छियानवे का जो सर्वे हुआ था उससे जुड़े हुए थे, उन्होंने कहा था कि मैंने पूरा अंदर का हालचाल देखा है, जिस तरीके से सर्वे हुआ है उसकी रिपोर्ट एक दिन में पेश नहीं हो सकेगी, कई दिन लगेंगे वकीलों को मेहनत करने में, एक रिपोर्ट तैयार करने में, और वही आज हमको देखने को मिला कि रिपोर्ट आज पेश नहीं हो पाएगी। इसके अलावा एक और बात यहां पर आ गई है, एक और बयान याद आपको रखना है। विश्व वैदिक सनातन संघ के अध्यक्ष जितेंद्र सिंह बिसेन ने कहा है कि जिस प्लॉट पर हमारा कब्जा है वहीं पर शिवलिंग मिला है, इसलिए अब हम इंतजार नहीं करेंगे और जल्द से जल्द मंदिर का निर्माण शुरू करेंगे। इसकी भी बात की जा रही है, हम इस दावे की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन ये बयान चल रहा है और कहा जा रहा है कि जो बिसेन की तरफ से बताया गया है कि जहां शिवलिंग मिला है वो प्लॉट, प्लॉट इस जो वैदिक सनातन संघ है उसके कब्जे में है और वहां पर मंदिर का निर्माण जल्द से जल्द शुरू किया जाएगा। फिलहाल की स्थिति यही है। और एक आखिरी बात जो बताएं कि जिला अदालत में आज रिपोर्ट पेश नहीं हो सकेगी इस मामले से जुड़ी हुई। अब एक ही याचिका नहीं थी या एक ही मामला नहीं था, याचिकाओं की संख्या पर नजर डालेंगे तो छह याचिकाओं की संख्या बताई जा रही है। इनमें से कुछ याचिकाएं इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी लगाई गई थी जो kashi vishwanath मंदिर और gyanvapi masjid से जुड़ी हुई थी। उन पर सुनवाई के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 20 मई की अगली तारीख दे दी है। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने 20 मई की सुनवाई की अगली तारीख दे दी है। कोई फैसला या कोई कमेंट नहीं दिया गया है। इसके अलावा एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में भी लगी हुई है जिसकी आज सुनवाई होनी है। एक बजे उसका समय माना जा रहा है। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस पी एस नरसिम्हा की पीठ इस मामले को देखेगी। बता दें तेरह मई को सुप्रीम कोर्ट में सीनियर एडवोकेट फुजैल अहमदी ने gyanvapi masjid के सर्वेक्षण को तुरंत रोकने की याचिका दाखिल करी थी। इस पर तुरंत सुनवाई करने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इससे पहले अन्य फाइलें देखी जाएंगी और इस मामले से जुड़ी हुई फाइलें देखी जाएंगी, इसके बाद कुछ फैसला या सुनवाई की जाएगी। अब ये तो एक पक्ष हुआ जो एक बजे आज होना है। इसके अलावा gyanvapi survey मामले में हिंदू सेना भी अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। हिंदू सेना ने अर्जी दाखिल करते हुए ज्ञानवापी मामले में मसाजिद कमेटी की याचिका को जुर्माने के साथ खारिज करने की बात कही है और हिंदू जो सेना है उसको इस मामले में पक्षकार बनाए जाने की मांग की है। यानी कि पहले ये दोनों पक्ष आपस में बहस करेंगे, कोर्ट के सामने ये साबित करेंगे कि किसकी याचिका यहां पर जाने लायक है, यानी कि मसाजिद कमेटी की याचिका क्या डिजर्व करती है सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई, उस मामले में पक्षकार बनाया जाए हिंदू सेना सेना को। उसके बाद अगर वहां से जीत पाती है मसाजिद कमेटी तो फिर आगे इस मामले को बढ़ाया जाए। हिंदू सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष विष्णु गुप्ता ने सुप्रीम कोर्ट में यह अर्जी 16 मई यानी कल को दाखिल करी थी। उन्होंने कहा कि हमें भारत के संविधान के अनुच्छेद 25 के तहत पूजा करने का पूरा अधिकार है और साथ ही साथ सुनवाई करने का भी संवैधानिक अधिकार दिया गया है, इसलिए हमें अदालत की सहायता करने की अनुमति दी जाए। एक तरीके से अदालत के सामने जो अदालत का पिछला तर्क तेरह तारीख वाला था कि हमें इससे जुड़ी फाइलें देखनी है और तमाम तर्क वितर्क करने हैं, उसके बाद हम कहेंगे कि हम इस मामले पर सुनवाई कर सकते हैं या नहीं, याचिका खारिज की जाएगी या नहीं, तो उससे जुड़ा हुआ हिंदू सेना ने कहा है कि हमको भी अपने साथ ले लीजिए, हम भी आपकी मदद करेंगे अपने तर्कों के जरिए साबित करने में कि याचिका सुनवाई के काबिल नहीं है। मसाजिद कमेटी की याचिका अनुकरणीय लागत के साथ खारिज करने योग्य है, ऐसा कहा गया है। आपको एक बार फिर से मामले के बारे में थोड़ा सा बता दें, दिल्ली की रहने वाली राखी सिंह, बनारस की रहने वाली लक्ष्मी देवी, सीता साहू, मंजू व्यास और रेखा पाठक की ओर से वाराणसी के सिविल जज सीनियर डिवीजन की कोर्ट में 18 अगस्त 2021 को यह याचिका दायर की गई थी, जिस पर अब सारा का सारा मामला चल रहा है और जिसके आधार पर अभी सर्वे का आदेश हुआ है और बकाया याचिकाएं दायर की जा रही हैं। इसके अलावा एक उन्नीस सौ छियानवे की भी रिपोर्ट है, उस पर भी हम आगे बात करने की कोशिश करेंगे किसी और वीडियो में। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे, कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश थे। शुक्रिया।